C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ चार, Deewano Ki Hasti, पृष्ठ बीस।
हम दीवानों की क्या Hasti है आज यहाँ कल वहाँ चले। मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले।
आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर बह चले अभी। सब कहते ही रह गए अरे, तुम कैसे आए, कहाँ चले?
किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले।
दो बात कही, दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। पृष्ठ 21।
हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले।
अब अपना और पराया क्या, आबाद रहें रुकने वाले। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले।
भगवती चरण वर्मा।
प्रश्न अभ्यास।
कविता से।
एक, कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आँसू बनकर बह जाना क्यों कहा है?
दो, भिखमंगों की दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाला कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान भार की तरह लेकर जा रहा है? क्या वह Nirash है या प्रसन्न है?
तीन, कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी?
कविता से आगे।
जीवन में मस्ती होनी चाहिए, लेकिन कब मस्ती हानिकारक हो सकती है? सहपाठियों के बीच चर्चा कीजिए। पृष्ठ 22।
अनुमान और कल्पना।
एक पंक्ति में कवि ने यह कहकर अपने अस्तित्व को नकारा है कि हम दीवानों की क्या Hasti है, आज यहाँ कल वहाँ चले। दूसरी पंक्ति में उसने यह कहकर अपने अस्तित्व को महत्व दिया है कि मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। यह फाका मस्ती का उदाहरण है। अभाव में भी खुश रहना फाका मस्ती कही जाती है। कविता में इस प्रकार की अन्य पंक्तियाँ भी हैं, उन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए और अनुमान लगाइए कि कविता में परस्पर विरोधी बातें क्यों की गई हैं।
भाषा की बात। संतुष्टि के लिए कवि ने छक कर, जी भरकर और खुलकर जैसे शब्दों का प्रयोग किया है। इसी भाव को व्यक्त करने वाले कुछ और शब्द सोचकर लिखिए, जैसे हंसकर, गाकर। शब्दार्थ। Hasti,
अस्तित्व, दुनिया, माहौल, अपनी इच्छा के अनुसार चलने वाला।
आलम, स्वच्छंद।
अभी आप सुन रहे थे पाठ चार, Deewano Ki Hasti.
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.